हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका Digital Tyari चैनल पे। मैं श्रेयांश कोठारी लेके आया हूं दोस्तों SP Bakshi की किताब objective general English chapter number 4 हम कंप्लीट कर चुके हैं दोस्तों। रिवीजन एक्सरसाइजेस चल रही हैं और उसकी रिवीजन एक्सरसाइज में भी दो कंप्लीट हो चुकी है। तीसरी एक्सरसाइज आज हम शुरू करेंगे इस वीडियो के माध्यम से और शुरू के कुछ क्वेश्चंस को हम देखेंगे। एक एक क्वेश्चन को आराम से समझिएगा, एक एक क्वेश्चन में कोई डाउट हो तो वापस पूछेगा। फोन नंबर मैं आपके साथ शेयर कर देता हूं दोस्तों, कभी कोई डाउट हो ये हमारे Digital Tyari के फोन नंबर हैं, कभी भी कोई क्वेश्चन हो आप इस पे पूछ सकते हैं। दोस्तों लाइक करिए, शेयर करिए, सब्सक्राइब करिए। दोस्तों अगर पसंद आता है तो लाइक करिए ना, लाइक करने में कोई बुरा नहीं है। जितने ज्यादा लाइक्स उतनी ज्यादा एनर्जी, और उससे भी ज्यादा दोस्तों शेयर अपने सभी मित्रों तक इस प्लेलिस्ट, पूरी की पूरी प्लेलिस्ट को शेयर करिए, मजा आ जाएगा। वो भी पढ़ेंगे उनको मजा आएगा, आप भी पढ़ेंगे आपको भी मजा आएगा। मैं लिए चलता हूं दोस्तों एक्सरसाइज नंबर थर्ड को, एक्सरसाइज नंबर सी पे। चलो दोस्तों, I know something what my mother told you, मैं वो बात जानता हूं जो तुम्हारी मेरी मम्मी ने तुमसे कही है। अब ध्यान से देखिएगा, समथिंग अगर रखना है तो दैट लगाएंगे। आपको याद होगा something, anything, all, superlative degree, इस तरह के जो वर्ड्स आए थे वहां हमने दैट लगाया। दूसरा तरीका है मेरे पास, आपकी इच्छा है आपको ये नहीं करना है तो आप हटाई दो ना इसको। I know what my mother told you, मुझे मालूम है जो तुमको मेरी मम्मी ने कहा है। क्या ये बात सारी, समथिंग आएगा तो दैट आएगा, नहीं तो फिर व्हाट से काम चल जाएगा। आई कैन नॉट से, मैं नहीं कह सकता, what is she doing these days, वह आजकल क्या कर रही है। अब पूरे सेंटेंस को पढ़िए, आराम से पढ़िए और सेंटेंस में समझिए कि क्या मीनिंग निकल के आ रहा है। मैं नहीं कह सकता कि वह आजकल क्या कर रही है। क्वेश्चन है या आंसर है, जरा सोचिए। क्वेश्चन पूछा गया होगा यार क्या कर रही है वो, आंसर आएगा मैं नहीं जानता वो क्या कर रही है। That is an answer, that is an affirmative sentence, interrogative नहीं है, प्रश्नवाचक नहीं है। मेरी बात को कान खोल के सुनेगा, प्रश्नवाचक अगर ये नहीं है तो हेल्पिंग वर्ब प्लस सब्जेक्ट तो आता है इंटेरोगेटिव में। अगर ये नॉर्मल स्टेटमेंट होता है तो सब्जेक्ट प्लस हेल्पिंग वर्ब आता है। इसको उठा के यहां रखना पड़ेगा। I can not say what she is doing. मेरी बात समझना, हर व्हाट वाला क्वेश्चन नहीं होता है, शी इज करना पड़ेगा। क्यों? क्योंकि हमें एक नॉर्मल सा एफर्मेटिव सेंटेंस बनाना था। तो मेरी बातें आप लोग समझ रहे हैं, एक एक चीज, एक एक क्वेश्चन को विद रीजन बता रहा हूं। अभी जो मैं बताने जा रहा हूं एक बहुत महत्वपूर्ण रूल है, बहुत महत्वपूर्ण रूल है, बहुत ही ज्यादा महत्वपूर्ण रूल है। मेरी बात को समझिएगा।
वन ऑफ के बाद जो भी नाउन या प्रोनाउन आएगा, वापस सुन लेना, वन ऑफ के बाद, वन ऑफ के बाद जो भी नाउन या प्रोनाउन आएगा दोस्तों प्लूरल ही आएगा। याद कर लो इसे अच्छी तरीके से, प्लूरल यानी कि बहुवचन ही आएगा, सिंगुलर आ ही नहीं सकता है, नेवर एवर। एक चीज में से कहूं भैया इनमें से एक चीज ले लो, कैसे? मान लो यहां दो पड़ी और कहता इनमें से एक ले लो, तभी एक से ज्यादा में से एक निकाल पाओगे, एक में से एक नहीं निकाल पाओगे। वेरी इंपॉर्टेंट रूल दोस्तों, नोट कर लो इसे, कहीं अच्छे से स्क्रीनशॉट ले लो अभी। वन ऑफ के बाद हमेशा प्लूरल ही आएगा, यही नियम लगा रहा हूं। Maruti is one of those motor cars. मेरी बात को सुनना ध्यान से, मोटर कार्स क्यों? क्योंकि वन ऑफ के बाद प्लूरल आएगा। और आप देख सकते हैं कार्स के अनुसार ही तो आर लगाया है, which are liked very much, जिन्हें बहुत ज्यादा चाहा जाता है, पैसिव बनाया है, कार्स के कारण आर आया है। कार्स हमें करना पड़ेगा, क्यों? क्योंकि वन ऑफ के बाद हमेशा प्लूरल आता है। चलिए दोस्तों चार नंबर, आई डाउट, मुझे याद है मैंने करवाया था आपको अच्छे से, डाउट शब्द के साथ दैट नहीं आता है, इफ से ज्यादा बेहतर मैं वेदर को समझता हूं। I doubt whether my father will help you, मुझे डाउट है कि अगर मेरे पापा तुम्हारी हेल्प करेंगे या नहीं, मुश्किल है, वेदर लगाया, डाउट आया इसलिए। She was singing, वह गा रही थी, which I do not like. अब मेरी बात को समझिएगा, she was singing, वह गा रही थी, जो मुझे पसंद नहीं आया, यहां पे तो सिंपल सा एंड लगाओ ना भाई। She was singing and I did not like, which singing के लिए कैसे लगाओगे आप? सिंगिंग एक वर्ब है, नाउन होता है यहां पे, हर सिंगिंग विच आई चलता, मेरी बात को सुनना ध्यान से, सिंगिंग एक वर्ब है, विच कभी भी नाउन के लिए आएगा, सिंगिंग नाउन होता तो विच लगाते, यहां पे नाउन नहीं है। She was singing, वह गा रही थी और मुझे नहीं पसंद आया। डोंट गो आउट, मत जाओ बाहर। अंटिल, अंटिल आ चुका है दोस्तों, अंटिल को नॉट नहीं पसंद है, क्यों? अंटिल में खुद में ही नॉट लगा है, अंटिल खुद ब खुद नेगेटिव है, और जो खुद ही नेगेटिव हो और नेगेटिव कैसे लगाओगे? नेगेटिव नेगेटिव पॉजिटिव हो जाता है। याद रखना दोस्तों, मैं पहले भी बता चुका हूं, अंटिल और अनलेस के साथ नॉट नहीं आता है। चीजें कितना इजी हो गई हैं आप लोगों के लिए, एक एक नियम कितना इजीली आप समझ चुके हैं। बहुत सारा पोर्शन जो हमने अभी तक पढ़ा है, ये एक एक चीज आपके एग्जाम में, कॉम्पिटिटिव एग्जाम में काम आएगी ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस के रूप। संस्कृत जो है one of the oldest languages.
वन ऑफ के बाद प्लूरल, ओल्डेस्ट लैंग्वेजेस में से एक है कौन? संस्कृत। आपको याद होगा यहां मैंने जब कार्ड्स करवाया था कुछ देर पहले और मैंने कहा था कार्ड्स के अकॉर्डिंग आर आएगा रिलेटिव प्रोनाउन के लिए, ठीक उसी प्रकार से सुपरलेटिव है तो दैट आया है, बिल्कुल सही आया। याद रखना सुपरलेटिव आया है तो दैट आया, बिल्कुल सही है। लैंग्वेजेस के लिए वॉज कैसे लगाओगे मेरे दोस्त? वो लैंग्वेजेस हैं जो कि बोली जाती थी आर्यंस के द्वारा, लैंग्वेजेस हैं जो बोली जाती थी। क्या ये बात समझ आ रही है? तो छोटी छोटी बारीकियों को समझिए। मैंने विद एग्जाम्पल्स यहां पे इसी चैप्टर के इसी एक्सरसाइज के प्रीवियस क्वेश्चन से और अच्छे से एक्सप्लेन कर दिया आपको। एट नंबर देखिए साहब, have you ever met such a boy. अब सच अ बॉय के साथ तो हूं नहीं लगाते बॉस, सच अ बॉय के साथ एज लगा लो, दैट लगा लो, और मैं तो कहता हूं बॉस सच ही हटा दो। Have you ever met a boy who has, such हटा दोगे तो हु चलेगा, सच अ लगाओगे तो एज को प्रेफरेंस दी जाएगी। Such a boy as has travelled. क्या ये बात समझ आ रही है? तो ये दोनों चीजें मैंने आपको एक्सप्लेन कर दी। क्वेश्चन नंबर नाइन को देखिएगा बहुत आराम से। शी बिहेव्स, वह ऐसा बर्ताव करती है। अब देखिएगा, वह बर्ताव ऐसा करती है मतलब वो स्वयं तो वैसी है नहीं। याद करिए सब्जंक्टिव मूड मैंने पढ़ाया था, मतलब वो ऐसा बर्ताव करती है जैसा कि वो, अब वो कैसा, अपने नेबर के साथ इस तरीके से बिहेव करती है एज दो। एज दो का मतलब है जैसे कि, एज if या एज दो सेम होता है। शी इज की जगह हो जाएगा she were the landlady, वह मालकिन है, घर की मालकिन है, मकान मालकिन है। वर लगाया क्यों? इफ आई वर वाला नियम। इमेजिनरी, इमेजिन कर रही है कि भैया वो तो ऐसे बिहेव करती है जैसे वो खुद ही मालिक हो, मालकिन हो। She said, उसने कहा, he said that what he was doing was not correct. Very important दोस्तों, आमतौर पे प्रश्न जब आएगा दैट नहीं आएगा। कान खोल के सुनिए, प्रश्न जब आएगा दैट नहीं आएगा, व्हाट और दैट में से दैट को रखेंगे, लेकिन प्रश्न आएगा तब। क्या यहां प्रश्न आया है? नहीं आया। प्रश्न ही नहीं आया है तो फिर कैसे का डाउट, कोई डाउट ही नहीं है बॉस। मुझे लगता है दस नंबर तो नो एरर है। आमतौर पे दैट और व्हाट में से व्हाट को रखते हैं, दैट हटाते हैं, लेकिन प्रश्न आए तो जो वह कर रहा था वह सही नहीं था, जो वह कर रहा था सही नहीं था, क्वेश्चन तो आई नहीं यहां पे, क्वेश्चन ही नहीं है तो दैट हटाने का क्वेश्चन ही नहीं उठता। चलिए साहब ग्यारह नंबर देखिए, आई शैल कम बैक, वापस आऊंगा, by the time, by the time, ऐसा ऐसा जब तक हो तब तक ये हो चुका होगा। आई शैल हैव के बाद third form, come came come, I shall have come back, मैं तो आ चुका होऊंगा जब तक ये, जब तक तुम you get up, तुम उठोगे उससे पहले तो मैं ये काम कर चुका हूं।
आज का आखिरी क्वेश्चन ट्वेल्व नंबर ऊपर ले चलता हूं मैं आप ले। बारह नंबर देखिए दोस्तों, it is the tree whose fruit, tree इंसान है क्या? हुज का प्रयोग केवल इंसानों के पॉजेसिव के लिए, मतलब जिसकी बात हो रही है, तो यहां पे हुज हटा देंगे, फ्रूट के बाद लिख देंगे ऑफ which, जिसके। पजेशन बताना है ट्रीज का। इंसान होता यहां पे राम श्याम मोहन सोहन मैन ह्यूमन, ऐसा कुछ लगाते तो हुज चलता, लेकिन यहां पे पेड़ की बात हो रही है। इंसान को छोड़ के कोई भी लिविंग हो, नॉन लिविंग हो, एनिमल हो, कुछ ही हो, हुज नहीं आ सकता। हुज नहीं आ सकता तो ऑफ which लगाया है। It is the tree fruit of which is not sweet, जिसके फ्रूट मीठे नहीं हैं। तो यहां हमने देखा दोस्तों वन से लेके ट्वेल्व तक के क्वेश्चंस, एक्सरसाइज थी बहुत ही महत्वपूर्ण। दोस्तों ये सारे क्वेश्चन आप समझ लीजिए कभी ना कभी किसी ना किसी कंपटीशन में आ चुके हैं, सारे, एक भी नहीं छोड़ दूं, सारे के सारे आ चुके हैं। ऐसे और क्वेश्चन अगले वीडियो में देखिएगा। Thank you.
Please like, share, subscribe Digital Tyari.